Hello friends, welcome to Archana creation. देखिए, मैं आज एक बॉर्न बेबी के लिए ये स्वेटर लेके आई हूँ। ये आ, स्वेटर स्टेप बाय स्टेप कैसे बनाना है आज की वीडियो में मैंने बस यही बताया हुआ है और इसका डिज़ाइन ऑलरेडी मैं पहले भी पोस्ट कर चुकी हूँ, तो उससे भी देख, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मैंने डाल दिया है, उससे भी देख के आप बना सकते हैं। और वैसे भी मैंने शॉर्ट में भी इसमें बना, बताया हुआ है डिज़ाइन बनाना। तो चलिए इस स्वेटर को कैसे बनाना है बनाना स्टार्ट करते हैं। देखिए, मैं इसका पहले मेज़रमेंट आपको बता देती हूँ कि इतना बड़ा ये हमारा स्वेटर ये बन के तैयार हुआ है। ये ऐसे देखा जाए तो ये 28 सेंटीमीटर्स का है, ऐसे नापूँ तो 28 सेंटीमीटर्स का है और 11 इंचेस में 11 इंच का है। और इसकी चौड़ाई आ, की अगर मैं बात करूँ तो ये चौड़ा जो है ये नियर अबाउट साढ़े नौ इंच का है, यानी कि 24 सेंटीमीटर का ये बन के तैयार है। बहुत छोटा सा स्वेटर है, बहुत ही क्यूट सा है। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं।
ये देखिए, इस स्वेटर की स्टार्टिंग मैंने 32 फंदों से करी और इसी 32 फंदों में जो हमारे सिक्स फंदे हैं ये हमारे बटन पट्टी के हो जाएँगे और बाकी से हम इसका फ्रंट पार्ट बनाएँगे। तो इसमें मैंने जो बॉर्डर बनाया है वो मैंने देखिए तीन उल्टी रो दिख रही है, it means मैंने सिक्स सिलाइयों का बॉर्डर बनाया है। अब सीधी सिलाई पे आके यहाँ से हमको इसमें पैटर्न डालना है। देखिए, सबसे पहले जब इस पैटर्न को हम बनाएंगे तो ये छः फंदे तो ऑलरेडी मैं इस स्वेटर का बना रही हूँ, इसलिए स्वेटर के ये बटन पट्टी के छः फंदे रोक दिए। अब यहाँ से इसके बाद से हमारी डिज़ाइन स्टार्ट होगा। तो पहला फंदा, इसमें एक टू के मल्टीपल में फंदे पड़ते हैं और ये मैंने एक फंदा उल्टा बिना, ऊन अपनी साइड रहने दिया और ये फंदा जो मेरा पहला फंदा है इसको मैंने ऐसे सीधा करते हुए ऐसे किया और इन दो फंदों का ऐसे एक बनाया। ये हमारा एक हो गया। ऊन अपनी साइड लाए, दो उल्टे बिने। ऊन हमारा उल्टी उल्टा बिन रहे हैं तो हमारा इसका ऊन जो है हमारी फ्रंट साइड पे ही रहेगा, इसको ऐसे ही रहने दिया। बस इस फंदे को ऐसे टर्न कराया जिससे ये आगे इसका जो नॉट है वो सीधा आए। तो इन दो फंदों का एक किया, यहाँ दो फंदों का एक किया तो हमारा एक फंदा घट गया और एक हमारा ये जाली से बढ़ जाता है। तो पूरी रो हमको ऐसे ही रिपीट करनी है, दो उल्टे बनाने हैं और इन दो फंदों को एक करना है। फिर हम दो उल्टे बिनेंगे और इन दो फंदों को एक सीधा बनाएंगे। ऊन अपनी साइड लाएंगे, दो उल्टे बिनेंगे, इस फंदे को पलटेंगे और दो फंदों का एक बनाएंगे।
ये हमारी बिनाई की फ़र्स्ट रो है, सीधी साइड पे फ़र्स्ट रो है और उल्टी साइड पे जब हम आएँगे, देखिए उल्टी साइड पे जो हमारा फंदा जैसा है, यानी कि हमारा ये उल्टी साइड से इधर से हमारे जो सीधी साइड से ये हमारे दो फंदे लास्ट के उल्टे थे तो इनको हमें इधर से उल्टी साइड से सीधे बिनना है। दो सीधे नॉर्मली दो उल्टे बिनेंगे, जैसे हम दो सीधे और दो उल्टे का बॉर्डर बनाते हैं एज it is हमको पूरी रो कंप्लीट करनी है। दो फंदे सीधे और दो फंदे उल्टे बनाते हुए ये उल्टी साइड की पूरी रो कंप्लीट करेंगे। इसी तरीके से इसको बिन के, बिनते हुए आते हैं और सीधी सिलाई पे आने पे फिर से हमारा एक बार पैटर्न चेंज होगा और हमारी बिनाई कंप्लीट होगी। ये देखिए हमारी बिनाई की थर्ड रो है और सीधी साइड है। आप पहला फंदा जैसे मैं यहाँ से स्टार्ट कर रहा था बिनाई मैंने तो पहला फंदा हमारा नॉर्मली उल्टा रहेगा। अब पहले मैंने ऐसे ही जाली बनाई थी, दो फंदों का एक करते हुए ऊन अपनी साइड रहा था था और जाली बनाई थी। अब हमको देखिए क्या करना है, ऊन हम पीछे ले जाएँगे और ये जाली वाला फंदा प्लस ये जो सीधा फंदा, इन दोनों फंदों को ऐसे बिनना है। पहले हमने सामने से बिना था और अब हमको पीछे से बिनना है। दो का एक किया, यानी कि एक फंदा हमारा यहाँ कम हो गया। अब जाली बनाने के लिए ऊन अपनी साइड लाए, एक बार फिर इसको ऐसे लूप करा इसमें, चूँकि उल्टी साइड से जाली बनाते हैं तो हमें जाली ऐसे ही बनानी पड़ती है। और ये दो इसमें उल्टे बिने, ऊन को पीछे ले गए, फिर इन दो फंदों को ऐसे एक किया, ऊन को ऐसे लूप में लिया और दो उल्टे बिने, ऊन को पीछे ले गए और दो को एक किया, लूप में ऐसे करा। मतलब जाली बनाने के लिए अगर ऐसे जाली बनाएँगे आप उल्टे साइड पे तो आपकी जाली अच्छी नहीं बनेगी, इसलिए एक बार आगे लाते हैं और ऐसे ऊन को इसी पे लपेटते हैं और दो फंदे उल्टे बिनेंगे। बस इसमें खाली ध्यान, जरा सा ये ध्यान देना पड़ता है कि जो हमारी पहली सिलाई है उसमें हम सामने से ऐसे बिनते हैं फंदे को सीधा करते हुए, और जब हम थर्ड रो पे आते हैं सीधी सिलाई, सेकंड सीधी सिलाई पे, तो इसमें पीछे से बिनते हैं। जरा सा ध्यान देना है, बाकी बिनाई हमारी बहुत ही इजी पैटर्न है, इजी पैटर्न है और बहुत ही आसानी से किसी भी स्वेटर में आप डालिए सब में बहुत आसानी से पड़ता है। ऊन पीछे ले गए, इन दो फंदों का ऐसे एक किया, और ऐसे जाली बनाते हुए दो उल्टे बिने। उल्टी सिलाई हमारी हर बार जितनी बार हम बिनाई डालेंगे, परमानेंट हमारी उल्टी सिलाई में हमको ऐसे ही बिनना है। दो फंदे देखिए क्लियर दिखने लगते हैं, दो हमारे ये सीधे हैं, ये देखिए दो सीधे हैं और ये वाले फंदे हमारे उल्टे हो जाएँगे। तो उल्टी साइड कंप्लीट करते हैं। अब देखिए जब हम सीधी सिलाई पे आएँगे तो यहाँ से हमको कुछ भी नहीं करना है, एज it is हमारा पैटर्न वैसे ही रिपीट होगा जैसे मैंने फर्स्ट रो इसमें रिपीट करी थी। बार बार हमको उन्हीं सिलाइयों को रिपीट करते हुए जाना है और हमारा ये पैटर्न बन के आ जाएगा। तो देखिए यहाँ से फिर से एक बार मैं रिपीट करके बताती हूँ। ये हमारा ऊन अपनी साइड है, इस फंदे को हम ऐसे सीधा करेंगे और इन दो फंदों का एक करेंगे। यही मैंने फर्स्ट रो में स्टार्ट किया था, एज it is हमारी फर्स्ट रो यहीं से रिपीट होगी और ये हमको ऐसे ही बिनना है। ऊन अपनी साइड रहेगा, इस फंदे को सीधा किया और ऐसे बिना, फिर दो फंदे उल्टे बिनेंगे, ऊन हमारा अपनी साइड है, इसको सीधा करते हुए दो का एक किया। बार बार हमें इसी पैटर्न को रिपीट करते हुए जाना है। और देखिए इसी पैटर्न को हम रिपीट करते हुए जब जाएँगे, बार बार इसी पैटर्न को रिपीट करते हुए हमको ऊपर तक जाना है। और ये लगभग जो हम इसको बनाएँगे तो लगभग सिक्स टू सेवन इंचेस तक हमको इसको ऐसे ही रिपीट कर बनाते हुए जाना है, तब हमारा इसका ये फ्रंट पार्ट बनके तैयार होगा। तो इसको ऐसे ही ऊपर तक बनाते हैं। बस इतना ध्यान रखना है आपको कि आ, बस दो बार इसमें हमको ये इस पैटर्न को, अब के मैंने इसको इस साइड ऐसे बना रहे हैं तो नेक्स्ट सीधी सिलाई में आएँगे तो हमको इधर से बनाना है। बस इतना जरा सा ध्यान रखना है, वरना बहुत ही इजी बिनाई है। तो इसी तरीके से इसको ऊपर तक कंप्लीट करते हुए आते हैं। ये देखिए बिनते हुए आए तो पूरा ये हमारा ऐसे कंप्लीट होके आ गया। ये हमारा जो बन के आया है, इसकी अगर यहाँ से इसकी लेंथ नापेंगे तो ये हमारा ये सेवन इंचेस का हुआ है। यहाँ पे ऐसे रख के इसको नापते हैं तो सेवन इंच से थोड़ा सा ज़्यादा है। ये देखिए यहाँ से इसको ऐसे ना, नापते हैं सेंटीमीटर्स में, तो 19 सेंटीमीटर का हमारा ये हुआ है। इसके बाद अब इस साइड से उल्टी साइड से इसमें बाजू की शेप करेंगे तो इसमें हम छह फंदे घटाएँगे तो तीन दो एक, मतलब फर्स्ट रो में तीन फंदे घटाएँगे, फिर सेकंड उल्टी रो में दो और फिर एक। इस तरीके से तीन दो एक फंदे घटने के बाद हमारा बाजू का शेप इसमें हो जाएगा। देखिए पहली बार हमने घटाया एक दो और ये तीन। इसी तरीके से नेक्स्ट सीधी सिलाई में आएँगे तो दो घटाए, उल्टी सिलाई में दो घटाएँगे, फिर एक घटाएँगे। तो छह फंदों से शेप करने के बाद लगभग एक इंच बिनने के बाद फिर इसमें गले का शेप इसमें हमें करना है।
ये देखिए इधर से मैंने ऐसे इसका शेप करा और लगभग जहाँ से हमने ये शेप करा है, यहाँ से हमने, जहाँ से हमने पहली सिलाई घटाई थी, वहाँ से हमारी इसमें एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, यानी कि टोटल बारह रो के बाद हमने फिर गले का शेप करेंगे। लगभग यहाँ से अगर आप वैसे भी देखें तो एक से डेढ़ इंच का होने के बाद ही हमको शेप करना है। तो शेप करने के लिए शोल्डर पे हमको बारह फंदे रखने हैं। बारह फंदे हम शोल्डर के रख देंगे और बाकी के फंदे हम, बाकी के फंदों से हम गले का शेप करेंगे। तो तीन तीन, छः, दो, आठ आठ फंदे हमारे यहाँ बचते हैं। इन्हीं आठ फंदों को हम घटाएँगे और ये वाले हमारे पोट आगे के तो बटन पट्टी के हो जाएँगे। तो यहाँ पे जब हम फंदे घटाएँगे तो पट्टी के फंदे जैसे ऑलरेडी मेरे आ, सारे वीडियोस में रहता है कि पहले ये फंदे तो हमको नॉर्मल ऐसे ही ले लेने रहते हैं, उसके बाद के फंदों को हम घटाते हैं। तो यहाँ से हम इस इस फंदे को से स्टार्ट करेंगे घटाना और पहले हम इसमें चार घटा देंगे, एक, दो, तीन और एक ये चार। अब उल्टी साइड इसमें डिज़ाइन के अकॉर्डिंग यहाँ से डिज़ाइन पूरी चलेगी और उल्टी साइड जैसे हमें डिज़ाइन बन रही है वैसे बनाएँगे। फिर सीधी सिलाई में आएँगे तो हमको घटाने पड़ेंगे इसमें। दो फंदे घटा देंगे और उसके बाद नेक्स्ट सिलाई में हम इसमें एक फंदा घटाएँगे। तो इसी तरीके से हम पूरा गला इसका कंप्लीट हो जाएगा और इसको लगभग साढ़े चार से पाँच इंचेस का बिनने के बाद हम इसको बंद कर देंगे। अभी तो इसमें हमारी डिज़ाइन सीधी साइड पे डिज़ाइन है तो डिज़ाइन के अकॉर्डिंग ही बिनेंगे। उल्टी साइड पे जैसे डिज़ाइन पड़ रही है वैसे बिनेंगे और सीधी साइड पे जैसा डिज़ाइन डाल रहे हैं उसी तरीके से बनाते हुए हमको ये पूरा कंप्लीट करना है। ये देखिए पूरा मैंने गला ऐसे कंप्लीट किया इसका, ये ऐसे। इधर यहाँ से अगर इस शेप यहाँ से यहाँ तक की लंबाई है जो हमारी चार इंच की हो गई है और ये हमारा इसमें ऐसे गला बन के आया है और ये यहाँ से यहाँ तक चार इंच की इसमें शेप हो गई। तो इसी तरीके से इसका सेकंड पार्ट मैंने ये बनाया हुआ है, ये इसका सेकंड पार्ट है। और इसमें जो मैंने बैक पार्ट बनाया है वो मैंने दो कलर से बनाया है, बॉर्डर तो मैंने येलो कलर से डाला और ऊपर का पोर्शन ये मैंने अलग से दूसरा ग्रीन कलर में बनाया हुआ है। और अब इसकी बाजू बनाएँगे। ये देखिए इसकी जो मैंने स्लीव बनाई है, ये स्टार्टिंग मैंने थर्टी वन फंदे डाले और आठ सिलाइयों का ऐसे मैंने उल्टा उल्टा बॉर्डर बनाया। फिर हर छह सिलाई के बाद दो कलर का मतलब एक सिलाई सीधी उल्टी येलो कलर से भी नहीं, बाकी ऐसे बिनते हुए आए। और इसकी जो मैंने लंबाई करी है, यहाँ से जहाँ से मैंने बाजू इसमें घटाई है, ऐसे नापेंगे तो ये हमारा ये छः इंच का ये देखिए, ऐसे छः इंच का आता है यहाँ से यहाँ तक। छः इंच के बाद मैंने यहाँ पे जब हमारे 45 फंदे हो गए तो मैंने फंदों को बंद किया। हर सिलाई पे तीन इस साइड से, तीन इस साइड से करते हुए बंद किया और ये पूरी हमारी बाजू ऐसे कंप्लीट होके आ गई। तो जो बाजू की हमारी लेंथ है, ये हमारी आठ इंच की, टोटल हमारी लेंथ इसमें आठ इंच की बन के आई है। तो अब इसमें सारे पार्ट्स को हम इसमें अटैच कराएँगे। ये जो आ, हमारा बैक पार्ट है, बैक में हम इसके दोनों शोल्डर्स को ऐसे रख के जोड़ेंगे और उसके बाद इसमें स्लीव को अटैच कराने के बाद फिर लास्ट में इसका गला बनाना है। ये देखिए, इसका पूरा गला मैंने ऐसे शेप से घटाया और इस साइड का भी गला घटाया है और इस इसको मैंने शोल्डर इसमें अटैच करवा दिए। इसी तरीके से मैंने इसकी बाजू बनाई थी, जो बाजू को भी मैंने इसमें सिल दिया है पूरा। अब सिर्फ मेरा इसमें गला बनाना बाकी रह गया है। तो देखिए, गले को बनाने के लिए गले के फंदे यहाँ से हमको उठाने हैं। तो कैसे उठाएँगे? सबसे पहले तो जो हमारे ये ये वाले फंदे हैं, इनको तो हमने ऐसे ही सिलाई पे ले लिया। अब यहाँ से हम फंदे उठाना स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले यहाँ से पट्टी के बाद से फंदे हम यहाँ से उठाएँगे। ऐसे मैंने निडल को नीचे डाला और ऊन इसमें अटैच कराते हुए ऐसे ऐसे उठाए। आराम से जितने फंदे हमारे इसमें उठ जाएँगे, उसी तरीके से जितने एक पार्ट में उठाने हैं उतने ही हमें दूसरे पार्ट में उठाने हैं। तो इन फंदों को हम ऐसे उठाते हुए जाएँगे। ऐसे नॉर्मली पास पास आप इसमें से उठा लीजिए, क्योंकि ये इस साइड वैसे तो नॉर्मली इन जाली जो बन, जो ऐसे हमारा एक स्टिचेस आता है इसमें से उठा सकते हैं, लेकिन यहाँ पे डिज़ाइन के अकॉर्डिंग ये टेढ़े मेढ़े फंदे हैं, तो इसलिए थोड़ा सा इनको नीचे से उठाना है। तो ये फंदे एक साइड के पूरे उठा के कंप्लीट करते हैं। ये देखिए, टोटल पट्टी के फंदों को छोड़ के मैंने यहाँ पे 18 फंदे उठाए हुए हैं। ये हमारे बैक साइड के फंदे जितने हैं इनको भी अभी सिलाई पे इस साइड से ले लेंगे और फिर यहाँ से हमको ये 18 फंदे उठाने हैं। उसके बाद उल्टे उल्टे से इसमें गला बनाते हुए इसको कंप्लीट करते हैं। पूरे फंदे इसमें गले के देखिए हमारे उठ गए, ये हमारे इस फ्रंट के, बैक के और इस इस साइड के उठ गए। यहाँ तक फंदे उठाए, इस पट्टी के फंदे चूंकि हमारी उल्टी चल रही है, उल्टा उल्टा बिनना है, तो इन फंदों को हम पूरा उल्टा बिनते हुए गले को कंप्लीट करेंगे। ऐसे यहीं से इसमें छः से सात सिलाइयाँ बिनेंगे, जिससे हमारी इसमें चार से पाँच वो उल्टी रो, तीन से चार उल्टी रो बन के आएंगी। ऐसे ऐसे हमको पूरा उल्टा बिनते हुए दोनों साइड से उल्टा बिनते बिनते इसको कंप्लीट करेंगे गले को। ये देखिए ऐसे।
इस साइड से भी उल्टा, चूँकि उल्टा बॉर्डर ये बना हुआ है, मैंने उल्टे से बनाया है तो इसी तरीके से इसका गला कंप्लीट करते हैं। ये देखिए पूरा गला बंद होने के बाद इस साइड से बंद करते हुए आए। हमारे जितनी चौड़ाई अपने ऊपर डिपेंड करता है, बड़े बच्चे का बनाइए तो चौड़ा कर दीजिए, वरना इसमें मैंने इतने पे ही इसको बना दिया है। तीन उल्टी रोई दिख रही, चौथी पे मैंने इसको ऐसे समाप्त किया। तो पूरा हमारा गला ये ऐसे बन के आ गया। और देखिए पूरा ऑलरेडी इसको मैंने सिल तो पहले ही लिया था, इसे बटन लगाने बचे हैं। देखिए कितना सुंदर हमारा ये बन के आया है। ये ऐसे बॉर्न बेबी का स्वेटर है, देखिए ऐसे बन के आया। और इसमें देखिए इतना श्रिंक हो रहा है कि फंदे पीछे से आगे पोर्शन में थोड़े एक दो फंदे ज़्यादा ही हैं, फिर भी पीछे का पोर्शन मैंने कम डाले थे कि आगे श्रिंक ना हो, तब भी बिनाई हमारी श्रिंक करती है। और पूरा बन के हमारा स्वेटर ऐसे आया। तो फ्रेंड्स, ये हमारा आज का वीडियो कैसा लगा? मुझे उम्मीद है कि स्वेटर आपको पसंद आया होगा। और अगर अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर दें। बेल आइकन को प्रेस करिए जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम से मिलती रहे। Thank you.